इंडिया गठबंधन की दिल्ली में बैठक, सरकार बनाने या विपक्ष में बैठने को लेकर होगा फैसला। जे डी यू टी डी पी के समर्थन लेने पर भी होगी चर्चा। इंडिया गठबंधन की बैठक में शामिल होने के लिए तेजस्वी यादव, शरद पवार, सुप्रिया सुले समेत कई दलों के प्रमुख व नेता पहुंचे दिल्ली। शरद पवार बोले, आज होंगे सभी फैसले। लोकसभा चुनाव में बड़ी जीत के बाद प्रियंका गांधी ने भाई राहुल गांधी के लिए लिखा इमोशनल पोस्ट। लिखा, आपने सच्चाई के लिए लड़ना कभी नहीं छोड़ा। चुनाव परिणामों के बाद बी जे पी पर बरसे तेजस्वी यादव, कहा देश में मोदी फैक्टर खत्म, इंडिया गठबंधन को मिला भगवान राम का आशीर्वाद। प्रधानमंत्री आवास पर मोदी सरकार की केंद्रीय कैबिनेट की हुई आखिरी मीटिंग। अब पी एम मोदी राष्ट्रपति को सौंप सकते हैं इस्तीफा। नई सरकार के गठन पर असमंजस बरकरार। मोदी सरकार की मौजूदा मंत्रिपरिषद को विदाई रात्रि भोज देंगी राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू। आज रात आठ बजे राष्ट्रपति भवन में होगा आयोजन। अखिलेश यादव ने मुस्लिम यादव की रणनीति को पिछड़ा दलित अल्पसंख्यक में बदलकर लिखी कामयाबी की दास्तां। सपा बनी यू पी की सबसे बड़ी पार्टी तो देश में तीसरे नंबर पर। सी पी एम नेता वृंदा करात ने चुनाव आयोग को लेकर कही बड़ी बात, बोली इस चुनाव में चुनाव आयोग का काम बहुत ही कमजोर, फिर भी जनता ने मोदी की बी जे पी को करारा जवाब दिया। चंडीगढ़ से कांग्रेस के विजयी उम्मीदवार मनीष तिवारी ने बी जे पी पर बोला हमला, अपनी जीत को बताया बी जे पी पर एक अविश्वास प्रस्ताव, कहा चार सौ पार के नारे में और वास्तविकता में जमीन आसमान का फर्क। लोकसभा चुनाव में स्मृति ईरानी समेत उन्नीस केंद्रीय मंत्रियों को मिली करारी हार, बी जे पी को नहीं मिली बहुमत, इंडिया गठबंधन के जनाधार में भारी बढ़त। भारत के चुनाव नतीजों पर वर्ल्ड मीडिया की नजर। न्यूयॉर्क टाइम्स ने लिखा, मोदी ने अजेय नेता की छवि खोई। अल जजीरा ने चार सौ पार के नारे को भाजपा का ओवर कॉन्फिडेंस बताया। भारत के चुनाव नतीजों पर वर्ल्ड लीडर्स की प्रतिक्रियाएं आई सामने। इटली की पी एम जॉर्जिया मेलोनी बोली, इटली और भारत की दोस्ती करेंगे और मजबूत। मालदीव के राष्ट्रपति मुइज्जू ने कहा, साथ काम करने को उत्सुक। बांग्लादेश और चीन के रिश्ते हुए मजबूत, बांग्लादेश को ब्रिक्स की सदस्यता दिलाना चाहता है चीन, भारत की बढ़ी मुश्किलें। ताइवान के आसपास फिर दिखे चीनी लड़ाकू विमान, जवाब में ताइवान ने भी भेजे अपने लड़ाकू विमान और युद्धपोत, दोनों देशों में बढ़ा तनाव। गाजा में बाइडेन के युद्ध विराम प्रस्ताव का समर्थन करे संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद, अमेरिकी राजदूत ने भेजा मसौदा प्रस्ताव। आज से R B I monetary policy committee की मीटिंग, सात जून तक चलेगी मीटिंग। रेपो रेट में बदलाव की नहीं उम्मीद, वर्तमान में छह दशमलव पांच शून्य प्रतिशत है रेपो रेट। गौतम अडानी के सर से छिना एशिया के सबसे अमीर व्यक्ति का ताज, शेयर मार्केट में भारी गिरावट के बाद दो लाख करोड़ घटी नेटवर्थ, खिसककर पंद्रहवें नंबर पर आए गौतम अडानी।
आज टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप में भारत का पहला मुकाबला आयरलैंड के खिलाफ अपने वर्ल्ड कप अभियान की शुरुआत करेगा भारत। न्यूयॉर्क में भारतीय समय अनुसार आठ बजे खेला जाएगा मैच। कपिल की महफिल में लगेगा इस बार स्पोर्ट्स का तड़का। The great Indian Kapil show में सोनिया संग मैरी कॉम भी आएंगी। पंचायत फेम पंकज झा ने साधा पंकज त्रिपाठी पर निशाना, कहा कुछ लोग अपने संघर्ष को करते हैं ग्लैमराइज, काम छीनने की राजनीति करने का लगाया आरोप।